हाय फ्रेंड्स, मैं हूं आपका फ्रेंड Namish Nigotia Advocate और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel legal advice for everyone. दोस्तों, प्रत्येक सूट फाइल करने के लिए, अपील एप्लीकेशन फाइल करने के लिए एक पीरियड ऑफ लिमिटेशन या समय सीमा होती है और इसके लिए लेजिस्लेचर ने कानून बनाया है the limitation act 1963। इसका एक पहले मैं वीडियो बना चुका हूं पार्ट 1। आज ये Limitation Act के बारे में पार्ट 2 है। इस वीडियो में हम आर्टिकल 56 से आर्टिकल 60 की स्टडी करेंगे। इससे पहले मैं निवेदन करूं कि यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और यदि आपको मेरे वीडियोस पसंद आए तो उनको लाइक और शेयर जरूर कीजिए। दोस्तों, इससे पहले कि हम आर्टिकल 56 से आर्टिकल 60 जो कि पार्ट 3 और पार्ट 4 Limitation Act 1963 में दिए गए हैं के बारे में जानें, Limitation Act के कुछ जनरल प्रोविजंस जो सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है उनकी हम स्टडी करना चाहेंगे। तो सबसे पहले इस एक्ट का नाम है the limitation act 1963। इसमें टोटल 32 सेक्शन और 137 आर्टिकल होते हैं। यदि कोर्ट क्लोज होता है तो आपका पीरियड ऑफ लिमिटेशन एक्सपायर नहीं होता और नेक्स्ट ओपनिंग डेट तक पीरियड ऑफ लिमिटेशन एप्लीकेबल होता है। प्रत्येक सूट के लिए, प्रत्येक अपील, एप्लीकेशन, रिव्यू के लिए लिमिटेशन पीरियड दिया है। ऐसा नहीं कि आपकी जब मर्जी आए तब सूट कर दें, आपको उसी पीरियड में, उसी टाइम फ्रेम के अंदर ही सूट करना होता है, अदरवाइज वो टाइम बार्ड हो जाएगा। हाँ, एक और भी बात है कि SLP, 482, bell, इनके लिए कोई पीरियड ऑफ लिमिटेशन एप्लीकेबल नहीं होता, लेकिन वो अर्लीस्ट होनी चाहिए, बहुत डिले नहीं होनी चाहिए। फिर सेक्शन 5 ऑफ Limitation Act, लोग बात क्या करते हैं कि यदि सूट टाइम बार्ड होता है तो सेक्शन 5 की एप्लीकेशन के साथ सूट फाइल कर देते हैं। तो मैं बड़ा स्पेसिफाई कर दूं कि सेक्शन 5 ऑफ Limitation एक्ट जो है, जो कंडोनेशन ऑफ डिले के रेफरेंस में काम आता है, वो केवल एप्लीकेशन और अपील्स पर एप्लीकेबल होता है, वो ओरिजिनल सूट पर एप्लीकेबल नहीं होता। हाँ, यदि कोर्ट्स सर्टिफाइड कॉपी देने में समय लगाती है तो एक बात ध्यान रखिए कि वो समय भी आपका वेव हो जाता है और उतने टाइम का पीरियड ऑफ लिमिटेशन में फाइलिंग में लाभ मिल जाता है। तो इसके कारण जो है आपको इन सब बातों का, जनरल प्रोविजंस का Limitation Act में ध्यान रखना चाहिए। अब हम डायरेक्टली आज के अपने टॉपिक पर आते हैं, वो आता है डिक्लेरेटरी सूट्स, सेक्शन 56, 57 और 58। यदि आप डिक्लेरेशन का सूट करना चाहते हैं तो उसकी पीरियड ऑफ लिमिटेशन क्या होगी, या किस पीरियड ऑफ लिमिटेशन में आप घोषणा का दावा, सूट फॉर डिक्लेरेशन, या किसी चीज को डिक्लेयर कराने के लिए अपना राइट, टाइटल, इंटरेस्ट या कोई भी आप अपना जो है जो आप क्लेम करते हैं उसको डिक्लेयर करवाने के लिए कोर्ट से यदि आप डिग्री चाहते हैं तो उसकी पीरियड ऑफ लिमिटेशन क्या होगी। तो सेक्शन 56 ये कहता है to declare the forgery of an instrument issued और रजिस्टर्ड। यदि मान लीजिए किसी ने फॉर्ज वे में कोई डीड, कोई इंस्ट्रूमेंट बनवा लिया है, जैसे मान लीजिए कोई सेल डीड करवा ली है या कोई विल करवा ली है, तो उसके कैंसिलेशन के लिए डिक्लेरेशन जो सूट लाना पड़ता है, कि ये डिक्लेयर किया जाए कि ये विल या ये वसीयत या ये डॉक्यूमेंट या ये इंस्ट्रूमेंट फोर्ज है, इसके लिए या फोर्ज तरीके से बनवाया गया है, तो इसके लिए पीरियड ऑफ लिमिटेशन 3 साल 3 इयर्स होती है। और ये कब से स्टार्ट होगी? When the issue और registration became known to the plaintiff, जब वादी को ये मालूम पड़े कि ऐसा कोई डॉक्यूमेंट रजिस्टर्ड करवा लिया गया है या ऐसा कोई इशू है जिसको कि अपने को डिक्लेयर करवाना चाहिए कि ये कैंसिल हो जाए। इसके बाद है आर्टिकल 57, वो कहता है to obtain a declaration that an alleged adoption is invalid और never in fact took place. यदि कोई एडॉप्शन इनवैलिड है या ऐसा एडॉप्शन गोद कभी हुआ ही नहीं, तो इसका घोषणा करने के लिए जो दावा लाना पड़ता है उसकी पीरियड ऑफ लिमिटेशन भी कितनी है? 3 इयर्स है। और कब से लागू होती है? When the alleged adoption becomes known to the plaintiff, जब वादी को ऐसे एडॉप्शन के बारे में पता पड़ता है कि फोर्ज एडॉप्शन है, तो इसकी पीरियड ऑफ लिमिटेशन उसको डिक्लेयर कराने की, शून्य करार करवाने की, या ऐसा कभी एडॉप्शन हुआ ही नहीं, इसको डिक्लेरेटरी सूट लाने की लिमिटेशन होती है 3 इयर्स। इसके बाद है article 58, to obtain any other declaration. Any other declaration का मतलब क्या? आप कोर्ट में कोई सा भी घोषणा का वाद ला सकते हैं कि मैं इस संपत्ति का मालिक हूं, ये मेरे बच्चे हैं, ये मेरी धर्म पत्नी है, मैं उनका ये नातेदार हूं, मैं इस संपत्ति का मालिक हूं। किसी भी प्रकार का डिक्लेरेशन आप कोर्ट में ला सकते हैं और कोर्ट से घोषणा की डिग्री प्राप्त कर सकते हैं। इसकी पीरियड ऑफ लिमिटेशन क्या होगी? 3 इयर्स। और ये पीरियड कब से स्टार्ट होता है? When the right to sue first accrues, जब वाद करने का कारण स्टार्ट होता है या सबसे पहले एक्रू होता है, तो उसकी पीरियड ऑफ लिमिटेशन उस तारीख से 3 साल होती है। अब हम स्टडी करें पार्ट 4 की, ये है suit relating to decrees and instruments. मान लीजिए कोर्ट के द्वारा कोई डिक्री ली गई, कोर्ट से डिक्री ली, लेकिन वो फोर्ज एविडेंस, गलत तथ्यों के आधार पर, तथ्यों को मिसलीड करके कोर्ट को गलत तथ्य बताकर और उस पक्षकार को छुपा करके हमने डिक्री ले ली किसी व्यक्ति ने, तो उसको कैंसिल कराने के लिए आपको जो सूट फॉर डिक्लेरेशन लाना पड़ता है, उसको कैंसिलेशन की जो सूट लाना पड़ता है, उसकी पीरियड ऑफ लिमिटेशन क्या होती है? आर्टिकल 59 ये कहता है to cancel और set aside an instrument और डिक्री और for the rescission of a contract. इसका मतलब कि आप किसी को सेट असाइड कराना चाहते हैं कॉन्ट्रैक्ट को या डिक्री को या किसी इंस्ट्रूमेंट को, तो उसकी पीरियड ऑफ लिमिटेशन भी 3 इयर्स होती है। कब से चालू होती है? When the facts entitling the plaintiff to have the instrument or decree cancelled or set aside or the contract rescinded first became known to him. जब प्लेंटिफ को सबसे पहले ये पता पड़ता है कि ऐसी कोई डिक्री ले ली गई या ऐसा कोई गलत कॉन्ट्रैक्ट हो गया है, तो उस तारीख से 3 साल की पीरियड ऑफ लिमिटेशन होती है। अब आर्टिकल 60 क्या कहता है? To set aside a transfer of property made by the guardian of a ward.
किसी प्रॉपर्टी को किसी गार्जियन, किसी वार्ड के गार्जियन ने ट्रांसफर कर दिया, तो उसको सेट असाइड कराने के लिए क्या पीरियड ऑफ लिमिटेशन होती है। जैसे मान लीजिए कोई नाबालिग है तो उसके कोई कोर्ट ने गार्जियन डिक्लेयर किया और उस गार्जियन ने उस प्रॉपर्टी का ट्रांसफर कर दिया, और जैसे ही वो बालिग हुआ, जैसे ही वो मेजर हुआ, उसको ज्ञात हुआ कि मेरे प्रॉपर्टी को ही ट्रांसफर कर दिया गया मेरे गार्जियन के द्वारा, तो उसको सेट असाइड कराने के लिए पीरियड ऑफ लिमिटेशन कितनी होती है? तो आर्टिकल 60 का ए कहता है by the ward who has attained majority. इसको कौन डिक्लेयर कराएगा? इसको वार्ड कराएगा। कब कराएगा? जब वो मेजोरिटी अटेंड कर लेगा, उससे 3 साल। और ये कब से प्रारंभ होती है limitation? When the wards attend majority. तो जिस दिन से वो मेजोरिटी अटेंड करता है उस दिन से 3 साल के अंदर अंदर उसको सूट लाना होगा। इसके बाद सब इसका आर्टिकल 60 का बी क्या कहता है? By the wards legal representative, और इसकी भी पीरियड ऑफ लिमिटेशन 3 इयर्स है। वार्ड का कोई भी लीगल रिप्रेजेंटेटिव है तो वो भी ऐसा सूट ला सकता है। अब इंपॉर्टेंट है इस बी का subsection 1, when the ward dies within 3 year from the date of attaining majority. मान लीजिए वार्ड का लीगल रिप्रेजेंटेटिव कब करेगा, वरना तो वार्ड ही करेगा, पर लीगल रिप्रेजेंटेटिव कब करेगा? यदि 3 साल के अंदर अंदर वो मेजोरिटी अटेंड करने के 3 साल के अंदर अंदर वो मर जाए और उसके गार्जियन ने पहले ही प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर दी हो, तो उसके 3 साल के अंदर अंदर उसका कोई भी जो है लीगल रिप्रेजेंटेटिव वो सूट ला सकता है। इसके बाद है when the ward dies before attaining majority 3 years, कब से स्टार्ट होती है? When the ward dies. तो इसका मतलब ये है कोई भी यदि नाबालिग है वो जैसे ही बालिग होता है और अपनी प्रॉपर्टी के कोई भी राइट्स, टाइटल, इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए जो उसके गार्जियन ने कर दिया, प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर दी, उस पर और किसी तरह का बेनिफिट ले लिया, उसके लिए उसको कैंसिल कराने के लिए, डिक्लेरेशन लेने के लिए 3 साल की पीरियड ऑफ लिमिटेशन है। तो आज के इस वीडियो में जो कि Limitation Act के बारे में पार्ट 2 वीडियो है मेरा, इसमें हमने आर्टिकल 56 से article 60 of the limitation act 1963 की स्टडी करी, जो पार्ट 3 और पार्ट 4 में है। आज का वीडियो इतना ही, धन्यवाद, thank you friends.